तो आज हम बात करेंगे गिटार पिक्स के बारे में और देखेंगे कि किस तरीके से गिटार पिक हमारे गिटार की साउंड और टोन को अफेट करता है यह जानना जरूरी इसलिए है क्योंकि हम लोगों का फर्स्ट हैन इंटराक्शन जो है अपनी स्ट्रिंग के साथ वो गिटार पिक के थ्रू ही होता है गिटार पिक्स की जो थिकनेस होती है वो मिलिमीटर में मेजर करी जाती है यहाँ पे मेरे पास दो पिक्स हैं काफी डिफरेंट थिकनेस के यह है टॉटेक्स का 0.5 mm का इसकी थिकनेस पे गौर करिये फिर यहाँ पे यह जिम डनलब का बिक स्टबी है इसकी थिकनेस पे गौर करिये दोनों को साथ में देखिए तो समझ मैंगा कि जो 3 mm का पिक है वो काफी जादा मोटा है 0.5 mm के पिक से इनको बोला जाता है गेजज मतलब कि यह जो है light gauge का पिक है और यह heavy gauge का पिक है और यह 0.5 का और यह 3 mm का है यह काफी contrasting gauges है मतलब कि यह एकदम पतला है यह एकदम मोटा है एकदम light gauge है यह काफी जादा heavy gauge का है और इनके बीच में कई सारे और sizes आते हैं जैसे 1 mm का हो गया 1.3 mm का हो गया 1.5 हो गया 2 mm हो गया कई सारे और thickness के पिक्स आते हैं नेक्स चीज़ बात करते हैं लचीले पन की यह पिक जो है काफी लचीला है अगर आप देखिए इसको इसकी body कितना जादा move कर रही है यह पिक बिल्कुल भी लचीला नहीं है देखिए यह बिल्कुल भी move नहीं कर रहा तो दो factors हो गया देखने के पिक को एक हो गया कि आपकी जो thickness है मतलब कि पिक कौन सी gauge का है light है या heavy है दूसरी चीज elasticity usually क्या होता है कि जितने भी पिक्स light gauge के होते हैं उनमें elasticity जादा होती है heavy gauge picks की comparison में और last बात करते हैं application और sound यह वाला पिक की जो sound होगी यह काफी bright होगी lush होगी इसलिए आप इसको chords acoustic guitar पे play करने के लिए use कर सकते हैं ताकि आपको जो sound मिले वो bright हो lush हो दूसरी तरफ इस वाले पिक की जो sound है वो काफी mellow होती है मतलब कि अगर आप lead प्ले कर रहे हैं जहां पे आपको थोड़ी सी soft sound चाहिए या फिर अगर आपको एक well rounded tone चाहिए और आप जो parts play कर रहे हैं lead पे वो काफी technical है तो उसमें ये pick आपकी मदद करेगा also क्योंकि ये pick जो है बिल्कुल लचीला नहीं है तो ये आपको precision काफी देता है versus इस pick में जिसमें लचीला पन जादा है क्योंकि अगर आप precise movements चाहर है और लचीला पन होगा तो pick जो है कभी-कभी गलत जगा पे भी hit कर सकता है ऐसा कोई rule नहीं है कि आपको इस pick को हमेशा rhythms के लिए use करना है और इस pick को हमेशा leads के लिए use करना है ये थोड़ा बस एक तरीके का framework में divide करा हुआ है आप दोनों picks को अपने मन के हिसाब से किसी भी application के लिए use कर सकते हैं अब हम देख सकते हैं कि दोनों की बीच में sound का difference क्या है light gauge pick का और heavy gauge pick का पहले मैं कुछ chords play करूँगा और पहले मैं बजाओंगा उसको अपने big stubby 3mm से और उसकी sound आप सुनियेगा उसके बाद में उसको अपने light gauge 0.5mm pick से बजाओंगा पहरा demonstration ये है heavy gauge pick के साथ अब मैं अपने light gauge पर क्यूज करूँगा उसकी sound ये आएगी दोनों की sound मुझे दोनों की sound on basis of application समझ में आती है कि कहां पे किसकी sound जाद अच्छी लगी कि कहां पे किसकी sound नहीं अच्छी लगेगी दोनों choices हैं हमारे पास लेकिन जो ठीस गौर करने वाली यहां पे है वो यह है कि जो pick का attack है जैसे जो light gauge pick है उसकी attack की sound सुनियेगा versus heavy gauge pick की तो इसकी sound जादा mellow आ रही है उसकी sound जादा bright आ रही है और यही main difference है दोनों में तो rhythm playing के लिए most of the time अगर आप चाहिए आपका guitar का sound है वो cut through करे mix में cut through करे आपके band के पूरी setup में तो यह pick use करेंगे तो जो यह attack इसका अच्छा आ रहा है यह cut through करेगा और आपके guitar पौरी जादा audible बना देगा next demo की बात करते हैं यहां पर मैं lead को demonstrate करूँगा अपने दोनों picks के साथ और पहले मैं use करूँगा 0.5 mm का pick उसके बाद फिर मैं 3 mm का pick use करूँगा और दोनों के sound difference को सुनने की कोशिश करिया आप अब 3 mm का pick तो मेरे हिसाब से इसकी जादा mellow tone है 3 mm के pick की और 0.5 mm के pick की जो tone थी वो थोड़ी सी bright जादा थी versus और इसमें तो यह सब जो note sensor की sound बहुत thin आ रही है versus तो यहाँ पर हमें समझ में आ रहा है कि application की जब बात करते हैं lead में तो यहाँ पर मेरे को better sound करता है 3 mm का pick मतलब कि heavier gauge picks जो होता है जिनमें elasticity की कमी होती है और जिनका gauge जादा होता है थोड़ा I am not saying कि 3 mm का ही pick यूज होना चाहिए even 1 mm 1.5 mm का pick भी जो होगा वो भी अच्छा कार सा hard होता है तो उसकी sound भी tone जो होगी वो well rounded mellow होगी ना कि इसकी तरह तो थोड़ी से जारा floppy bright की तरफ हो जाती है इस context में हमने अभी picks के primary features की बात करी जो की थी gauge और elasticity जो की tone को effect करती है अब उन चीजों की बात करते हैं जो आपकी playability और ease of playing को मतलब effect करती है तो उन में मैंने 4 categories बनाई है pick का texture, pick का shape, pick का size और pick की grip है सबसे बहले बात करते हैं texture के बारे में तो texture जो है इस बात पर depend करता है कि आपकी pick किस material की बनी है mostly जो guitar picks आप market में देखेंगे वो आती है plastic की बनी है, यह सारी picks plastic की है सिवाए इसके कुछ-कुछ होती जिए rubbery coating होती है ताकि आपको थोड़ी सी grip और बहतर मिले तो वो सब आप try or test करके देख सकते हैं next बात करते हैं shape की, picks जो होते हैं कई तरीके shapes में आते हैं लेकिन primary चीज जो आपको affect करेगी वो यह होगा कि आपकी जो pick की edge है जहां से आप string को hit करते हैं वो pointed है या थोड़ी से rounded है जैसे right वाले pick में जो white color का है उसमें थोड़ी से rounded edge है और stubby में जो purple है उसमें थोड़ी pointed edge है इसकी वज़े से आपके precision और थोड़ा बाग playing को in fact I would say थोड़ा बहुत नहीं काफी affect पड़ता है तो आपको बजा के देखना चाहिए कि आपके लिए क्या work कर रहा है next बात करते हैं size की picks के size भी फरक फरक किसम के होते हैं जैसे कि ये pick जो है ये छोटा है जो right में है stubby से अब जैसे jazz 3 एक बहुती popular pick है जो काफी छोटा होता है उसके भी कई सारे variations आते है पर उसका जो red वाला छोटा वाला version आता है वो काफी popular है तो वो भी आपको try or test करके दे बैट जाए मतलब fit हो जाए grips कई तरीके की हो सकती है कुछ लोग textures बनाते हैं pick के उपर दाकी grip हो जाए ताकि pick जो हाथ से पिसल के ना कि रहे बिना grip के picks इस तरीके के होते हैं और बाकी किसम की जो जितने भी यहाँ पे रखे हैं और बाकी इसको छोड़के बिना grip के हैं इन कुछ कौन सा बैतर है कौन सा बैतर नहीं है लेकिन loosely managed our categories में divide किया हुआ है तो आपको यह बात समझनी चाहिए कि आप कौन सा pick use करेंगे वो इस बात पर भी depend करेगा कि आपको क्या comfortable लगता है आपको कैसा music play करना है और आपके हाथ में कौन से चीश सबसे सब अच्छे से fit हो साथ में obviously gauge का तो फरक होता ही है साथ में जो size होता है वो बड़ा है या चोटा है सब को try करके देखिए और देखिए कि आपको सबसे सादा balance किसमें लग रहा है so अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे है तो please मेरे चानल को subscribe करिए इस वीडियो को like करिए और comment ज़ूर कर है तो so thank you so much for watching